आप सभी लोगों का हमारी Shama's gardening में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं कुछ ऐसे फ्लावरिंग प्लांट के बारे में आपको जानकारी देने के लिए आई हूँ जो बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं हमारी लाइफ के लिए और जो हमें अपने घरों में, हर घर में वो प्लांट होने चाहिए, इसलिए कि हर घर को, हर कैंडिडेट को ये होना फील होता है कि जैसे मेरे घर में बहुत अच्छा एनर्जी आए, नेगेटिव एनर्जी घर से निकले और पॉजिटिव एनर्जी घर में इंटर करे और जो हमें तकलीफ़ें होती उन तकलीफ़ों को दूर करे। तो देखिए, कुछ ऐसे प्लांट होते हैं जो बहुत शुभ माने जाते हैं, जिनकी बहुत जगह पूजा होती है, बहुत अच्छे से मान उनको हम अपने घरों में लगा सकते हैं और ईज़िली मिल जाएंगे। तो ऐसे प्लांट में जो लाई हूँ जिससे सुख समृद्धि या सब कुछ आपके घरों में होगा और फूलों से तो आपका घर सजा रहता है, फलों से भी और कुछ ऐसी चीज़ें से आपका घर सजना होना चाहिए। चलिए मैं स्टार्टिंग करती हूँ जो बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही प्यारा और बहुत ही हेल्दी होते हैं अनार। अनार का प्लांट आप फोर चालीस से लेके बीस से लेके चालीस इंच के कंटेनर में लगा सकते हैं। मेरे आपने गार्डन में दिखाया है, मेरे यहाँ लगा हुआ है और बहुत अच्छे फ्रूट्स देते हैं और ये आपको बहुत ही ज़्यादा एनर्जी पैदा करते हैं हमारे घरों में और बहुत ही शुभ माना जाता है। तो इसको ज़रूर अपने घर में लगाइए। सेकंड प्लांट जो मैं ले आई हूँ जो हर घर में रहता है और हर घर को बहुत पसंद होता है, इससे हमारे आयुर्वेदिक भी फ़ायदे हैं और कई ज़्यादा हमारे इसको शुभ माना जाता है। बहुत से धर्मों में इसकी पूजा बहुत ज़्यादा मानते हैं। तो ऐसे तुलसी का पौधा अपने घर में ज़रूर लगाइए जो बहुत ही अच्छा होता है। इन प्लांटों से अच्छी एनर्जी हमारे घर में होती है जिसे हमें फ़ील कराता है कि बहुत अच्छा माहौल हमारे घर का है। अब मैं जो आई हूँ शमी का पौधा है। शमी का पौधा बहुत अच्छा माना जाता है, इसकी बहुत जगह पूजा होती है और बहुत ही शुभ माना जाता है। ये शुभ पौधे जो मैं आपको दिखा रही हूँ जो घरों में लगाने से हमारे जो घर की नेगेटिव एनर्जी होती है वो बाहर जाती है और पॉजिटिव एनर्जी इंटर करती है। तो ऐसे पौधे आपको ज़रूर अपने घर में लगाने चाहिए और ज़्यादा बड़े कंटेनर का भी नहीं मांगते हैं। कुछ पौधे ये आपको तो टेन इंच के इंच में लग जाएगा आराम से, इससे आपको कोई दिक्कत नहीं है, बहुत ही अच्छे सर्वाइव करें। बेलपत्र, चलिए अब बेलपत्र के बारे में बा, बता रही हूँ जो बहुत ही अच्छा माना जाता है इसको। आप लोग इसको अपने घरों में लगाइए, बहुत ही आसानी से सर्वाइव कर जाता है, बहुत ही शुभ माना जाता है। इसकी बहुत ही अच्छी धारणाएँ लोगों के दिल में पैदा होती हैं। तो ऐसे प्लांट आप अपने घर में ज़रूर लगाएं। अब मैं जो आपको प्लांट दिखाने चल रही हूँ, आंवले का प्लांट है, बहुत ही अच्छे से सर्वाइव करता है, बहुत अच्छे फ्रूट्स भी देता है और शुभ भी माना जाता है। इस प्लांट को भी आप अपने घर में लगाइए बहुत ही अच्छे से। देखिए मैंने जितने आपको प्लांट दिखा रही हूँ इसको नेगेटिव एनर्जी घर से बाहर जो करते हैं और पॉजिटिव लेके आते हैं और ऊपर से ये आयुर्वेदिक में भी बहुत बेनिफिट पाते हैं। हम उनको हार्वेस्ट करके यूज़ भी करते हैं तो उससे जो हमारे अंदर की जो एनर्जी है वो भी बहुत अच्छी होती है, हमारा बॉडी भी बहुत अच्छी हो जाती है। तो ऐसे प्लांट आपके घर में लगाइए। अब आता है टर्मरिक। टर्मरिक हल्दी, हल्दी तो नॉर्मली मैंने आपको लगाना भी बताया, मैंने वीडियो डाल रखे हैं चैनल पे, आप देख सकते हैं, जो बहुत ही अच्छे सर्वाइव भी कर जाती है और बहुत ही अच्छा प्लांट होता है, मेडिसिन भी यूज होता है और शुभ भी माना जाता है। तो ऐसे प्लांट को भी आप अपने घर में लगाइए जो बहुत ही शुभ भी और उसको हार्वेस्ट करके हम यूज भी कर सकते हैं। तो ऐसे प्लांट मैं आज आपके लिए लेके आई हूँ जो उनको हम हार्वेस्ट करके यूज करते हैं।
तो चलिए अब दूसरा जो प्लांट दिखाने आई हूँ वो भी बहुत अच्छा प्लांट है और वो बनाना का प्लांट है जो बहुत ही हेल्दी और बहुत ही शुभ माना जाता है। तो बनाना आप जानते हैं कि घर में आप तो ऐसी वैरायटी आने लगी जो छोटी टॉल वैरायटी होती है जिसे हम गमले में लगा सकते हैं आसानी से और वो उसमें ही फ्रूट्स में भी देने लगते हैं। तो ऐसे प्लांट को आप ज़रूर लगाइए और टेरेस पे लगाइए, आप इनको चालीस इंच का कंटेनर दीजिए और फिर देखिए कितने अच्छे सर्वाइव करता है। मिनी बनाना का प्लांट अगर लेना चाहते हैं तो वो फोर्ट आपको टेन से लेकर ट्वेंटी इंच के गमले में आराम से सर्वाइव कर जाता है, जो बहुत ही अच्छे से सर्वाइव करेगा और बहुत ही अच्छे से आपके घर में जो नेगेटिव एनर्जी है वो पॉजिटिव में तब्दील कर देगा, बदल देगा। अब मैं जो एक बार दिखा रही हूँ बैम्बू, वो भी lucky plant है, इसको कहते हैं लकी बैम्बू भी कहते हैं। तो इसको भी अपने घर में लगाइए, बहुत ही अच्छे से सर्वाइव करेगा। तो इस ये तो ज़्यादातर पानी में रहता है, आप प्लस के बैम्बू आप मिट्टी वाले भी ले आ सकते हैं जो मिट्टी में लगे रहते हैं, तो उनको भी लगाइए। बैम्बू बहुत शुभ माना जाता है, तो हमको अंदर भी लगा, इंडोर भी लगा सकते हैं, आउटडोर भी इसको लगा सकते हैं। चलिए मैंने जो प्लांट दिखाए जो बहुत ही अच्छे शुभ माने जाते हैं, वैसे प्लांट तो सारे ज़्यादातर शुभ ही माने जाते हैं, कोई चीज़ ख़राब नहीं होती है, मगर कुछ प्लांट हमारे ईश्वर ने हमारे लोगों के शुभ के लिए बनाए हैं जो बहुत ही अच्छे माने जाते हैं। तो ऐसे प्लांट हम अपने घरों में लगाएँ जिससे हमारे घरों की जो नेगेटिव एनर्जी है वो पॉजिटिव में रहे और घर में सुख, समृद्धि, यश, समृद्धि सब कुछ हमको मिले, जो बहुत ही अच्छा होता है, जिसके लिए हर आदमी कामना करता है, जो हर आदमी चाहता है कि मेरे घर में भी ऐसी सारी अच्छी नेगेटिव एनर्जी से हमें मुक्ति मिले और पॉजिटिव एनर्जी हमको मिले। चलिए इसके अकॉर्डिंग और भी आप कोई हमसे जानकारी चाहते हैं तो हमारे वीडियो पे कमेंट्स कीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन दबाना जरूर याद रखिएगा, जिससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। कोशिश मेरी ये रहेगी कि आप सबके घर में बहुत ही अच्छी एनर्जी रहे और बहुत ही ज़्यादा आपको शुभ प्लांट मिले, जिससे आपके घर की सुख, शांति, समृद्धि हमेशा कायम बने रहे। Thank you so much my video watch.